हेलो नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और एक बार आप सबका स्वागत है फिर से हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ पर्यावरण की पुस्तकें सीरीज के एक नए किताब के साथ और आज जिस किताब की चर्चा हम करने जा रहे हैं वो किताब है ये। आप देख सकते हैं ये किताब vandana shiva ने लिखी है और ये किताब है the violence of green revolution. तो सबसे पहले जानेंगे vandana shiva के बारे में और फिर जानेंगे इस किताब के बारे में कि ये the violence of green revolution किताब जो है वो क्या कहती है। तो vandana shiva जो है वो दोस्तों वो इको फेमिनिस्ट हैं। आज के टाइम में इको फेमिनिज्म एक नया फिनोमिना है जिसमें कि इकोलॉजी से जो पर्यावरणवाद से जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं और फेमिनिज्म से यानी कि नारीवाद से जो जुड़ी हुई चीज़ें हैं उन दोनों को जोड़ करके ये टर्म बना है इको फेमिनिज्म। और उसके प्रमुख कार्यकर्ताओं में से, प्रमुख विचारकों में से भारत के एक हैं vandana shiva। इनकी बहुत सारी किताबें भी आ चुकी हैं। ये पहले एक फिजिसिस्ट थी, साइंस के सेक्टर में काम करती थी और बाद में ये पर्यावरण आंदोलनों से जुड़ती चली गई और इनकी एक अपनी संस्था भी है, नवधान्या नाम है उसका। और ये जो है देहरादून में इनकी संस्था है, वहीं पे ये काम करती हैं पर्यावरण से जुड़े विषयों की। अगर इनके काम की बात करें तो इनका मिट्टी पे बहुत अच्छा काम है, सॉइल को बचाने को लेकर के। इसके अलावा इनका बीजों को लेकर के काम है, सीड्स को, और फसलीय विविधता को बढ़ावा देने पे इनका जोर है। इसके अलावा क्लाइमेट जस्टिस से जुड़े हुए जो विषय हैं या जो है जेंडर जस्टिस से जुड़े हुए जो सब्जेक्ट हैं उस पर इनका अच्छा काम है। इनकी बहुत सारी किताबें भी आ चुकी हैं जिसमें से कि ये शुरुआती किताबों में से एक है जो हमारे पास आज किताब है, the violence of green revolution. ये किताब आई थी 1991 में, यानी कि आज के लगभग 30 साल पहले, और आज परिस्थितियाँ बहुत ज़्यादा बदल चुकी हैं। तो ये किताब जिस समय आई थी उस समय जो ये बात कही जा रही थी वो बात बहुत नई बात थी उस समय के लिए, और आज तो वो बात लगभग हर कोई मान रहा है और उस समय इतनी स्वीकार्यता नहीं थी इस बात की। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि ये किताब किस बारे में है। ये किताब है the violence of green revolution, यानी कि जो हरित क्रांति है उसके, उसने किस तरह की हिंसा फैलाई उसके बारे में ये किताब बात करती है। अगर हम बात करें हरित क्रांति की तो हरित क्रांति के बारे में थोड़ा सा समझ लेते हैं। हरित क्रांति 1960 और 1970 के बीच के दशक में भारत में खाद्य ज़रूरतों को पूरा करने के लिए लोग, बहुत सारे लोगों का ऐसा मानना था कि भारत में अनाज की कमी है और उसकी वजह से खाद्य ज़रूरतों को पूरा करने के लिए हम कमर्शियल मॉडल ऑफ एग्रीकल्चर और यूरोपियन मॉडल हम अपनाएँ, और उसके चक्कर में हमने अपने बिना लोकल जियोग्राफी, लोकल क्लाइमेट यानी कि स्थानीय भूगोल और स्थानीय जलवायु का ध्यान रखे बिना हमने बिल्कुल मोनोकल्चर एग्रीकल्चर पे जोर दिया और मोनोकल्चर एग्रीकल्चर का मतलब है एक फसलीय व्यवस्था, एक तरह की फसल वाली व्यवस्था। और उस मोनोकल्चर एग्रीकल्चर का दुष्परिणाम ये हुआ कि बहुत सारे उसके दुष्परिणाम हुए जिसके बारे में हम बात करेंगे। तो ये जो फिनोमिना था ये दरअसल था क्या, ये ये था कि जो भी भारतीय फसलीय व्यवस्था थी, जो विविधतापूर्ण फसलों की बात करती थी, एक खेत में कई तरह की फसलें एक साथ उगती थी, दलहन, तिलहन, इसके अलावा मिलेट्स के जो मोटे अनाज है बहुत सारे। और ये जो फसलीय व्यवस्था थी ये एक प्राकृतिक व्यवस्था थी, क्योंकि ये हजारों साल से अपनी मिट्टी और अपनी जलवायु और स्थानीय भूगोल के हिसाब से एक ऐसी व्यवस्था बनी थी जिसमें कि हम अपनी फसलों को उगाते हैं। भोजन का भूगोल से एक गहरा नाता होता है, जहाँ का जैसा भोजन वहाँ का वैसा भूगोल, और जहाँ का जैसा भूगोल वहाँ का वैसा भोजन। ये एक जो गहरा नाता है वो ये बताता है कि अगर किसी जगह पे जलवायु में बारिश कम होती है या किसी जगह के भूगोल में बारिश ज़्यादा होती है, किसी जगह पे जो है बलुई मिट्टी पाई जाती है, किसी जगह काली मिट्टी पाई जाती है, तो उस मिट्टी, उस बारिश और उस पूरे भूगोल के हिसाब से हम फसलों को बोएं तो वो फसलें बेहतर जो है परिणाम देंगी। दूसरी एक महत्वपूर्ण चीज़ ये किताब पे चर्चा के पहले मैं बताऊं कि जितनी भी चीज़ें हैं, फूलों में जो खुशबू है या जो फलों में मिठास है या मिर्च के अंदर जो तीखापन है या कोई भी स्वाद है या कोई भी जो है रंग है या कोई भी महक है, वो दरअसल सब कुछ मिट्टी से ही आता है। अगर गुलाब के अंदर कोई एक रंग है और कोई एक महक है और कोई एक स्वाद है तो वो मिट्टी से ही लेता है। उस बीज के अंदर जो चीज़ें मौजूद होती हैं, जो प्रॉपर्टीज मौजूद होती हैं, उस हिसाब से वो मिट्टी से जो है अपने पोषण ग्रहण करता है और उस पोषण को ग्रहण करने के बाद वो जब फल आते हैं उसके और जब फूल आते हैं तो उसके अंदर एक ख़ास प्रॉपर्टीज होती हैं। तो अगर हम मिट्टी की सेहत का ध्यान नहीं रखेंगे, स्थानीय भूगोल का ध्यान नहीं रखेंगे, तो इस तरह की समस्याओं का सामना हमें करना पड़ सकता है कि जो स्थानीय भूगोल की गुणवत्ता है वो आपकी फसलों में न आए। तो ये अब किताब शुरू करते हैं। इस किताब में जो है चैप्टर्स जो हैं इसमें पंजाब की स्पेशल स्टडी है और इसके अलावा जो green revolution के बाकी जो प्रभाव हैं उसके बारे में। पहला जो चैप्टर है science and politics in green revolution. दूसरा चैप्टर है miracle seeds and destruction of genetic diversity. तीसरा chemical fertilizers and soil fertility. चौथा intensive irrigation, large dams and water conflicts. पांचवा है the political and cultural costs of green revolution.
छठा है PepsiCo for peace, the ecological and political risk of biotechnology revolution. और सातवां है the seed and the spinning wheel, the political ecology of technical change. तो ये सात चैप्टर हैं और ये सातों चैप्टर बताते हैं कि green revolution green revolution जो थी, हरित क्रांति, उसका प्रभाव किस तरीके से समय के साथ वो फीका पड़ता गया, किस तरीके से जैसा वो चाहिए था वैसा नहीं हो पाया। तो इसमें जो चैप्टर्स हैं वो काफ़ी कुछ कहने की बात करते हैं, हम धीरे धीरे उसको समझें। Science and politics in green revolution. तो इसमें green revolution में दरअसल क्या था, दो चीज़ें इन्वॉल्व थी। एक कहा गया कि वैज्ञानिक समाधान और दूसरा जो है उससे जुड़ी हुई राजनीति। तो उस समय जैसा कि हम जानते हैं अमेरिका डोमिनेट करता था गेहूं के उत्पादन में और अमेरिका से ही मुख्यतः जो बीज थे वो लाए गए थे। इसके अलावा जो यूरोपीय देश थे और सोवियत यूनियन, वहाँ के भी सहयोग से बहुत सारा हमें फर्टिलाइज़र केमिकल प्राप्त हुआ था। तो इसके बारे में बात किया जाता है कि किस तरीके से विज्ञान को गलत तरीके से पेश करके और उस उस गलत तरीके से पेश करने के लिए राजनीति का सहारा लेकर किस तरीके से green revolution के चीज़ों को सही ठहराया गया और एक गलत चीज़ लागू की गई जो कि हमारी स्थानीय ज़रूरतों के अनुकूल नहीं थी। और उस समय जो इकोलॉजिस्ट थे बहुत सारे, वो ये बात कह रहे थे कि इसके दूरगामी परिणाम अच्छे नहीं होंगे। तो ये उससे जुड़ी हुई चीज़ है, पहला जो इसमें चैप्टर है। दूसरा, miracle seeds and destruction of genetic diversity. Miracle seeds मतलब मिराकल मतलब आश्चर्यजनक बीज। ये बीज जो थे वो जेनेटिकली मॉडिफाइड बीज थे या एक तरीके से जिनको विदेशी बीज थे। तो इन्होंने हमारे जो देसी बीज हैं और देसी विविधता है जो कि जेनेटिकली बहुत सालों से अपने आप विकसित हो रही थी। हमारे यहाँ क्या होता है कि एक ही खेत में अलग अलग इलाकों में, खेत अगर बहुत बड़ा है तो उसके अलग अलग इलाकों में अलग अलग तरीके की फसल बोई जाती है, अलग अलग तरीके के बीज बोए जाते हैं। वो बीज इकट्ठा कैसे होते हैं ये जानना भी यहाँ दिलचस्प है। अगर आप बात करें धान की या मक्के की, तो मक्के की फसल अगर बोई गई है और उसमें जो सबसे अच्छा मक्के की बाली आई है या सबसे अच्छी धान की बाली आई है, वो धान की बाली किसान तोड़ के रख लेता है और वो मक्के की बाली तोड़ के रख लेता है या गेहूं की बाली तोड़ के रख लेता है और उसको वो अगले साल इस्तेमाल में लाता है। तो इस तरीके से जो मॉडिफिकेशन है बीज के अंदर, वो वहाँ के भूगोल के हिसाब से रहता है। उसमें विकेंद्रीकृत तरीका, उस बीज के जो बीज का जो जेनेटिकली मॉडिफाइड वो जो बीज होता है वो विकेंद्रीकृत तरीके से होता है, उसमें स्थानीयता का एक पुट रहता है उसके अंदर।
लेकिन ये जो बाहर से बीज आए, जो हाइब्रिड बीज आए, उसमें स्थानीयता का कोई पुट नहीं था और ये मोनोकल्चर एग्रीकल्चर पर बेस्ड थे कि इसमें सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीके के बीज होंगे। इसकी वजह से क्या हुआ, गेहूँ की, गेहूँ का जो पौधा था वो छोटा होने लगा। उसके चलते धान के धान के पौधों में तरह तरह की समस्याएँ, गेहूँ का पौधा छोटा हो गया, उसके बाद भूसे की दिक्कत आने लगी, जो पशुओं का चारा होता है जो गेहूँ के उससे बनता है, और बाकी भी समस्याएँ, पराली की भी समस्या उससे जुड़ी हुई है। तो ये क्या हुआ कि जैसे हम कहें कि आश्चर्यजनक बीज, तो उससे उत्पादन तो बढ़ा, लेकिन सिर्फ एक फसल का उत्पादन बढ़ा। मतलब अगर दो बीघे की फसल में कुल दस फसलें होती थी या आठ फसलें या पाँच फसलें होती थी, एक साथ सरसों बोया गया है, उसी सरसों के साथ मान लीजिए कोई दूसरी फसल बोई गई है, कोई तीसरी फसल बोई गई है, तो वो सब कुछ मिला के एक दूसरे के लिए वो कीटनाशकों से भी रक्षा का काम करते थे। दूसरी चीज़, नाइट्रोजन साइकिल अच्छा बना रहता था पूरे पूरे खेत का, मिट्टी की फर्टिलिटी अच्छी बनी रहती थी, पानी की ज़रूरत कम होती थी। तो ये सारी चीज़ें ख़त्म हो गई और एक बीज सिर्फ आ गया गेहूं और चावल, कैश क्रॉप को बढ़ावा मिला। और इसका जो सबसे ज़्यादा प्रभाव था वो हुआ हरियाणा में और पंजाब में। तो हरियाणा और पंजाब में मुख्यतः धान की खेती नहीं होती थी, सिर्फ तराई के कुछ इलाकों में होती थी। और हरियाणा और पंजाब में इसका लाभ क्यों मिला उसके भी कारण है। उसके कारण ये है कि हरियाणा और पंजाब दोनों में ही 90 परसेंट से ज़्यादा इरिगेटेड लैंड थी। तो सिंचित ज़मीन जो होती है वो अगर 90 परसेंट से ज़्यादा है तो वो जाहिर है कि वो राज्य पहले से अच्छे थे सिंचित ज़मीन के मामले में, और उसका सीधा सीधा फ़ायदा उन्हें मिला। लेकिन ये फ़ायदा बहुत तात्कालिक साबित हुआ, दूरगामी परिणाम इसके बिल्कुल भयावह साबित हुए। आज कैंसर एक्सप्रेस चलती है पंजाब में, हरियाणा की बहुत सारी ज़मीन ऊसर हो रही है, पंजाब की बहुत सारी ज़मीन ऐसी हो गई है कि अब बिना वहाँ पेस्टिसाइड्स के, बिना किसी केमिकल फर्टिलाइज़र के खेती नहीं कर सकते। तो ये समस्या, इस तरह की समस्याएं आई। तीसरा बिल्कुल इसी पे है chapter, chemical fertilizers and soil fertility. ये जो पूरा सिस्टम बना green revolution का वो बेस्ड था किस पे, रासायनिक खादों पे। और रासायनिक खादों के इस्तेमाल से तात्कालिक लाभ तो मिला, लेकिन दूरगामी परिणाम इसके बिल्कुल भयावह रहे। पूरी की पूरी उर्वरकता नष्ट हो गई, और वो उर्वरकता इस कदर तक नष्ट हो गई कि बिना वहाँ पर केमिकल फर्टिलाइज़र डाले और पेस्टिसाइड्स डाले आप कोई भी फसल उगा नहीं सकते। इस तरह की स्थिति आ गई। अगर बात सिर्फ इतनी रहती तो भी ठीक था, लेकिन समस्या ये हो गई कि जो केमिकल फर्टिलाइज़र और रासायनिक कीटनाशक हम इस्तेमाल करते हैं उसका प्रभाव हमारे अनाज में भी आने लगा। हमारे अनाज में सॉलिड मेटल पाए जाने लगे। हमारा जो ग्राउंड वाटर था, जो सरफेस वाटर था, जो तालाब थे, जो नदियाँ थी, उन सब में आर्सेनिक की मात्रा पाई जाने लगी, हैवी मेटल्स पाए जाने लगे, और इस तरह की समस्या आज देखने को मिलती है। तो ये है जो तीसरा चैप्टर है। चौथा है intensive irrigation, large dams and water conflict.
इस पे एक बहुत महत्वपूर्ण बात अनुपम मिश्र ने भी कही है कि मल्हार के देश में ये नौबत आ गई कि पानी के लिए झगड़े होने लगे। तो मानव सभ्यता का इतिहास हजारों साल का है, लेकिन जो पानी के इस समय का पिछले पचास सौ साल के जो झगड़े हैं, जो एक घर से शुरू होकर एक गांव से शुरू होकर एक शहर तक जाते हैं और फिर आपस में प्रदेश, दो प्रदेश लड़ते हैं, हरियाणा पंजाब जैसे प्रदेश, तमिलनाडु और केरला जैसे प्रदेश आपस में वाटर कन्फ्लिक्ट उनमें होता रहता है। इसके अलावा जो दो देश भी लड़ते हैं वाटर कन्फ्लिक्ट में। तो ये स्थिति इसलिए आई क्योंकि हमारी पानी की प्यास बढ़ गई, और वो प्यास इसलिए बढ़ गई क्योंकि हमने जो फसलें लगाई वो वाटर इंटेंसिव थी। हमने हर जगह धान की बुआई शुरू कर दी, उन जगहों पर भी धान की बुआई शुरू कर दी जहाँ का भूगोल इसकी इजाज़त नहीं देता है, जहाँ इतनी बारिश नहीं होती है कि हम धान की बुआई कर सकें। वहाँ का भूगोल इस तरह का था कि वहाँ पे दालों की खेती होनी चाहिए, दलहन की खेती होनी चाहिए, मिलेट्स की खेती होनी चाहिए, लेकिन उसको दरकिनार करके हम धान और गेहूँ पे आ गए। और इसके वजह से जो वाटर इंटेंसिव यानी कि जल सघन, जो बहुत ज़्यादा पानी लगता है, ऐसे जो फसलें हैं उनकी बुआई शुरू हुई। और उन बुआई का परिणाम ये हुआ कि हमारा जो पूरा सरफेस वाटर सोर्स था वो ख़त्म हुआ, वाटर कन्फ्लिक्ट चालू हुए दो राज्यों के बीच, दो गांव के बीच। और इसके अलावा जो ग्राउंड वाटर सोर्स था, भूजल स्तर, उसमें लगातार कमी दर्ज की जा रही है। भारत के कई राज्य और कई ज़िले ऐसे हैं जहाँ पे कि भूजल स्तर खतरनाक स्तर पे पहुँच चुका है और नौबत ये आ गई है कि हो सकता है कि कुछ दिनों बाद, कुछ वर्षों बाद भूजल स्तर समाप्त ही हो जाए। तो ये जो है चौथा चैप्टर। उसके बाद से पांचवा chapter political and cultural cost of green revolution. इसमें बताते हैं, बताती हैं जो vandana shiva हैं कि पॉलिटिकल और कल्चरल कास्ट भी इसके अच्छे नहीं रहे, नहीं कि राजनीतिक जो मूल्य थी, राज, राजनीतिक कीमत जो था और सांस्कृतिक कीमत था वो भी बहुत अच्छा नहीं रहा, इसकी भयावह कीमत रही। जो प्रॉस्पेरिटी आई यानी कि जो समृद्धि आई वो बहुत नैरो आई, उसमें सिर्फ कैश क्रॉप के वजह से समृद्धि आई और बाद में उसने जो है किसानों को कर्जे में ढकेल दिया। एक सांस्कृतिक खोखलापन पैदा हुआ क्योंकि हमारे जो बहुत सारे पर्व त्यौहार हैं वो मोटे अनाज से जुड़े हुए हैं, उसमें स्थानीय जो पारंपरिक अनाज है उनका इस्तेमाल होता है। तो ये जब फसलें बोई जाने लगी, कम हो गई बो, बोया जाना इनका, तो जाहिर है कि सांस्कृतिक रूप से खोखलापन आया और हम कहीं और की फसल की टेक्नोलॉजी और कहीं और की फसल की पूरी संस्कृति अपने यहाँ लागू कर दिए। इसका जो है कल्चरल कॉस्ट और पॉलिटिकल कॉस्ट भी अच्छा नहीं रहा। फिर पेप्सिको, ये जिस समय किताब लिखी गई थी उस समय हाल फिलहाल में इंडिया आई थी, उसके बारे में ये चैप्टर है पेप्सिको फॉर पीस। ये सीड्स और बताते हैं कि कई किस तरीके से बहुत सारी जो बहुराष्ट्रीय कंपनियां हैं वो बीजों पर एकाधिकार कब्जा करना चाहती हैं, क्योंकि बीज से अगर आप बीज के पूरे मार्केट को नियंत्रित करते हैं तो एक तरीके से आप फूड सिक्योरिटी को नियंत्रित करते हैं। कि क्योंकि बीज का क्या है कि हमारे जो पारंपरिक समाज में बीज हमेशा से परंपरा का हिस्सा रहा है। बीज जो है किसान अपने पास खुद रखता है, उस हिसाब से अपने आप को मैनेज करता है, अगली बार बोता है, अपने जो दूसरे किसान भाई हैं उनसे बांटता है और उस हिसाब से वो अपना पूरा जो है पूरी कृषि फसल की व्यवस्था वो मैनेज करता है। यदि बीज पे आप सोचिए कि किसी एक या दो या तीन कंपनी का मोनोपोली हो जाए तो उससे होगा ये कि एक तरीके से पूरा जो फूड सिक्योरिटी है और पूरा फूड का सिस्टम है ग्लोबली उसको वो मैनेज करने लगी कंपनी। तो उसके बारे में ये है। और ये जो है फिर लास्ट चैप्टर भी उसी के बारे में है। सीड्स पे इनका बहुत गहरा काम है, मैंने जैसा पहले भी कहा। और ये सीड्स को बचाने का काम अभी भी ये कर रही हैं नौदान्या में। और उसमें जो है उनकी जो संस्था है देहरादून के पास, उसमें ये लोग पुराने बीजों को पारंपरिक तरीके से बचाकर और बहुत सारे छोटे-छोटे किसानों को ये लोग बांटते हैं। ये बताती हैं कि किस तरीके से जो है छोटे किसान ही पूरी दुनिया का पेट भरते हैं और पूरी दुनिया का जो पेट है वो ये कहती हैं कि तभी भर सकता है जब जैव विविधता और फसलीय विविधता बनी रहे। और फसलीय विविधता बनाए रखने के लिए बेहद ज़रूरी है कि बीजों की विविधता बनी रहे। यहाँ पर एक डाटा मैं शेयर करना चाहूँगा। एक संस्थान है पी साईनाथ का, people archive of rural India, PARI. वो बताता है कि green revolution के पहले सत्तर हज़ार किस्मों के चावल भारत देश में सिर्फ पाए जाते थे, सत्तर हज़ार किस्मों के। और green revolution के बाद सिर्फ सात हज़ार किस्मों के चावल बच गए। तो आप समझ सकते हैं कि फसलीय विविधता किस कदर नष्ट हुई। और सिर्फ ये एक फसल की बात है, आप सोचिए कि कितने तरह का यहाँ पे सरसों होता होगा, कितने तरह के बाजरे होते होंगे। हमें लगता है कि फसल जो है बाजरा एक है, लेकिन बाजरा अलग-अलग होता है। मध्य प्रदेश का बाजरा अलग है, राजस्थान में कुछ अलग हो सकता है, क्योंकि कोई भी जो फसल होती है वो वहाँ के मिट्टी, वहाँ के भूगोल, स्थानीय जलवायु, अपना वहाँ का स्थानीय बीज, उन सबको मिला करके वो फसल बनती है। और उस खास जगह की फसल का खास महत्व होता है। लेकिन ये महत्व खोता चला गया क्योंकि हर जगह हम एक ही फसल उगाने की कोशिश करने लगे। तो एक, एक तरीके से यह देखा गया कि जो बाहर से green revolution में ये vandana shiva बार बार कहती हैं कि इसमें ग्रीन जैसा कुछ भी नहीं था और रिवॉल्यूशन ये बिल्कुल भी नहीं थी, क्योंकि रिवॉल्यूशन ज़मीन से पैदा होती है, वो ऊपर से थोपी नहीं जाती। क्रांति जो है वो लोगों के द्वारा पैदा होती है, नीचे से ज़मीन से पैदा होती है। पीपल सेंट्रिक सॉल्यूशन जब होता है तब क्रांति आती है। ये जो है ऊपर से थोपी गई चीज़ थी और इसका जो खाद्य ज़रूरत को पूरा करने के लिए, पेट भरने के लिए जो बात कही गई थी, ये पोषण में कमी का कारण बन गई। आज जो कुपोषण देखा जाता है बच्चों में, जो है छः महीने से दो साल तक के बच्चों में एन एफ एच एस का डाटा है अभी पांचवा की लगभग नब्बे परसेंट, नवासी परसेंट लड़कों में कुपोषण है।
तो उसका कारण, एक प्रमुख कारण ये है कि हमारी जो फसलीय विविधता है, हमारे खाने की थाली में जो विविधतापूर्ण व्यंजन थे वो व्यंजन विलुप्त हो गए हैं। हम चावल और गेहूं पर ज़रूरत से ज़्यादा निर्भर हो गए हैं, उसकी वजह से हमारी मिट्टी खराब हो रही है, हमारा जलस्तर गिर रहा है, हमारी फसलीय विविधता खराब हो रही है, हमारा पूरा स्वास्थ्य खराब हो रहा है। और इस तरीके से समय ने यह साबित किया है कि जो हरित क्रांति के जो परिणाम थे उसका एक जो इकोलॉजिकल पक्ष है वो बहुत अच्छा साबित नहीं हुआ। तो ये किताब थी vandana shiva की the violence of green revolution. ये किताब आपको कैसी लगी हमें बताएं। इसके अलावा यदि हम कुछ नहीं बता पाए, नहीं समझ पाए इस किताब के बारे में, तो उसके बारे में भी कमेंट करके बताएं। इसके अलावा यदि पर्यावरण की कोई दूसरी किताब हो जिसके बारे में आप सोचते हैं, पढ़ते हैं, तो बताएं उसके बारे में भी, और उसके बारे में हम चर्चा करेंगे, उसे हम भी पढ़ेंगे। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।